आज मैं आपको बदाने जारी हूँ एक ऐसा उपाए एक ऐसा नक्ष जिससे आप अपनी खोई हुई मोहबत को पा सकते हैं असलाम वालेकुम दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज मैं आपको बदाने जारी हूँ एक ऐसा उपाए एक ऐसा नक्ष जिससे आप अपनी खोई हुई मोहबत को पा सकते हैं आपकी खोई हुई महबबत आपके पास वापस आ जाएगी चाहे आपकी प्रेमी का हो या आपका प्रेमी हो बस आप अगर उससे सच्चा प्यार करते हैं सची महबबत करते हैं तो आपकी महबबत कहीं नहीं जाएगी आपके पास तुरंट खिची चली आएगी तो आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करके आप इसे पूरा ध्यान से देखेगा जिससे कि आपको पूरा तरीका पता चलेगा कि कैसे हम इस नक्ष को बना सकते हैं और इस नक्ष के जरिये आप अपने प्यार को, अपनी मुहबबत को, अपनी जिन्दगी में वापस ला सकते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम किसी से बे इंतहा मुहबबत करते हैं, लेकिन उसके बाद भी वो हमारे से, हमारी जिन्दगी से दूर चला जाता है। और हमारे हाथ में कोई कंट्रोल नहीं रहता, कोई भी आप उसको काबू नहीं कर सकते, आप उसे नहीं रोप पाते हैं और वो आपकी जिन्दगी से दूर चला जाता है। तो आज का जो ये नक्ष मैं आपको बताने जारी हूँ इसे अगर आप करते हैं तो आपके महबबत आपकी जिंदगी में वापस आएगी जी हाँ वो भी इतनी आसानी से आएगी कि आप खुद चौक जाएंगे कि इतनी आसानी से आपकी महबबत आपकी जिंदगी में कैसे तो आज मैं आपको बताती हूँ एक नक्ष जिसे करने का तरीका बेहदासान है आपको बस चाहिए होंगे इसके लिए एक कागज और एक कलम की जरुद पड़ेगी आए शुरू करते हैं इस नक्ष को बनाना मैं आपको बताती हूँ इस नक्ष को कैसे बनाना है सबसे पहले क कागस ले लीजिए और एक पैन ले लीजिए उसके जरीय आपको इसको बनाना होगा कागस पर आपको पहले सबसे पहले एक नक्ष बनाना है तो इस तरह से आपको नक्ष बना लेना है याद रखें ये इस तरह से चौकोर आपको नक्ष बनाना है उसके बाद यहाँ पर आप और उपर आपको लिखना है 786 ची हाहां 786 लिखने के बाद आपको इसके और खाचे बनाने है इस तरह से यह बन जाएगा अब जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ उसी हिसाब से आपको इसमें वो लिखना होगा तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लिखना है तीन, यहाँ पर आपको लिखना है पाँच, यहाँ पर दो, यहाँ पर लिखेंगे एक, सत्रा, बारा उसके बाद दोस्तों ध्यान रखेगा कि आप जब इसको बना रहे होंगे तो आपको कुछ चीजों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा सबसे पहली बात तो ये कि आपको इसे किसी को भी परेशान करने के लिए इस्तमाल नहीं करना है इस नक्ष का इस्तमाल सिर्फ और सिर्फ सची महबद को पाने के लिए ही करना है और तभी ये आपके लिए पूरी तरह से कारगर होगा आपकी मदद करेगा तो इस तरह से आपको इसका इस्तमाल करना है यह नक्ष आप बना लीज़े एक आगस के ऊपर और उसके बाद आपको इसे इस तरह से जब आप लिख लेंगे याद रखियेगा जिस तरह से जिस sequence में मैंने लिखा है आपको भी बिल्कुल वैसे ही लिखना है इसको बिल्कुल भी change नहीं करना है यह लिख लिया आपने और उसके बाद यहां पर आप इसको लिख देंगे इसके बाद बीच में यहां पर आपको लिखना है अपने जो भी आपका प्रेमी है या प्रेमी का है आपको उनका नाम यहां पर लिखना है तो इस तरह से यहां पर आपको उनका नाम लिख देना है और नीचे इसके ठीक नीच आपको लिखना है बिन जो है वो आपको लिखना है अपने नाम के लिए बिन लिखकर फिर आपको लिखना होगा अपना नाम जी दोस्तों आप अपना नाम यहाँ पर लिख सकते हैं और यहाँ पर इस जगे पर आपको लिखना है बिन ते बिन ते लिखना है आपको और उसके बाद लिखना है अपने प्रेमी के मा का नाम यहां पर आपको लिख देना है इस तरह से आपको अपने प्रेमी के मा का नाम आपको इधर पर लिखना है और इस जगे जहां पर आपने अपना नाम लिखा था वहां उसके ठीक नीचे आपको अपने अब्बू का नाम लिखना ह अबू या आप उनके पापा का नाम यहां लिख सकते हैं और इस तरह से आपका ये जो नक्ष है ये बनकर तैयार है अब आपको क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ इसको आपको अच्छी तरह से फोल्ड करना है जी हां तो इस तरह से इस कागस को आपको लेना है और पूरा आपको इसे रोल करना है दोनों तरफ से आपको मोड़ना है इसको और उसके बाद इस तरह से ये बन जाएगा आपका नक्ष बनकर तयार है दोस्तों ये इस तरह बन जाएगा अब आपको क्या करना है अंत में आपको अपने प्रेमी या प्रेमिका का नाम लेते हुए इसके उपर आपको काला धागा इस तरह से लपेटते जाना है जितनी बार ये धागा आप इसके उपर लपेटेंगे तो बस आप अगर काला धागा आपके बस नहीं है तो आप इसे काले कपड़े में भी लपेट सकते हैं और नहीं तो फिर आप इसे काले धागे में अच्छ बान देने हैं जी हां जब यह बंदेगा उसके बाद आपको एक काम और करना है दोस्तों यह देखिए मैंने इसको अच्छे से बान दिया है इसके बाद आपको क्या करना है इसको आपको राप के समय अपने बिस्तर के पास रखकर सो जाना है एक राप के लिए आपको इसे अ आपको सबसे पहला काम यही करना इसको ले जाना है और आपको एक ऐसी सुनसान जगे डूणनी है जहां पर आप इसे ले जाकर इसे अच्छे से दबा देंगे इसे किसी पत्थर के नीचे दबा देना है आपको दोस्तों यह ऐसा नक्ष है जो कि तुरंत काम करेगा और आप कि मात्र कुछ ही दिनों में आपकी महबबत आपके पास वापस आ जाएगी दोस्तों आपको बस एक और काम करना है कि हमारे वीडियो के कमेंट सेक्षन में आपको अपना नाम लिख के भेजना है जिससे कि हम जब दूआ करेंगे तो उसमें आपका नाम शामिल होगा और आ झाल